अरे यार मयंक, गाड़ी कितनी गंदी हो गई है,
सही कह रही हो यार, गाड़ी तो गंदी हो गई है।
कैसे साफ होगी यार?
वो रहा गरीब। ओए इधर आ। हाँ हाँ तुझे ही कह रहा हूँ, इधर आ। मैं जल्दी आ जा।
जी साहब।
अरे हमारी गाड़ी गंदी हो गई है, इसे साफ कर दे।
पैसे मिलेंगे?
अरे हाँ पैसे ले लियो, पहले गाड़ी तो साफ कर, चल।
ठीक है
ये गरीब भी ना, शक्ल सूरत होती नहीं है, बस जुबान चलवा लो।
हाँ पैसे दे दो साहब, पैसे दे दो।
I swear, लोगों को पैसे के लिए आप कुछ भी करा सकते हो।
साला काम धाम करते नहीं है, पैसे चाहिए, पैसे दे दो इन्हें।
साहब, होगी गाड़ी साहब, पैसे तो दे दो।
तो पैसे चाहिए
हाँ
यार ले।
साहब 2 रुपए, कम से कम 20 रुपए तो दो ताकि मैं खाना तो खा लूँ।
देख रहे हो मैं, एक तो तुमने ऐसे पैसे दिए, ऊपर से कैसे चपड़ चपड़ जुबान चला रहा है। जी तो करता एक थप्पड़ दूं इसके।
तो नेकी और पूछ पूछ, मारो खींच के इसके थप्पड़।
मारो।
हाँ हाँ बिल्कुल। अरे यार ऐसे नहीं मारते, ऐसे मारते हैं। अब खड़ा खड़ा देख क्या रहा है, चला जा साले, हड्डी पसली तोड़ दूंगा यहाँ से, चल।
सही सबक सिखाया तुमने इसको।
अरे यार शेखर के ऑफिस का टाइम हो रहा होगा, चलो फटाफट हम उसकी कार पार्क करके वॉचमैन को चाबी देके निकल लेंगे।
चलो।
अरे क्या हुआ छोटे, रो क्यों रहा है?
भैया आज एक भैया ने मुझसे गाड़ी साफ करवा दी, पैसे भी नहीं दिए, मारा भी बहुत है और मुझे भूख बहुत तेज़ से लगी है।
अरे यार कितने बेकार लोग हैं इस दुनिया में। भूख लग रही है तुझे?
हाँ भैया।
अच्छा ये ले कुछ पैसे और कुछ खा लियो, ठीक है?
ठीक है भैया, आप बहुत अच्छे हो।
और बाकी स्कूल स्कूल पढ़, पढ़ा लिखा बच्चा ज़िंदगी में हमेशा सफल होता है। और ये देख सामने मेरा ऑफिस है, कभी भी कोई दिक्कत हो तो आ जाइयो, ठीक है?
ठीक है भैया।
ओके।
ओ शिट यार, मेरे को ना रमेश अंकल के पास जाना था। वो क्या है ना, गरीब बच्चों के लिए एक नया स्कूल खुलवाना है, तो उन्हें कुछ डोनेशन वगैरह देनी थी। मैं चलता हूँ, तब तक तुम दोनों गाड़ी में बैठो।
अबे यार तूने तो हद कर दी है शेखर, कितने पैसे बांटता रहता है यार गरीबों में। गरीबी मिटाने का ठेका ले रखा है क्या तूने? जब देखो इसको यहाँ पैसे देने हैं, उसको वहाँ पैसे देने हैं। अबे यार तूने तो दिमाग खराब कर दिया, दिमाग नहीं है तेरे में।
और क्या, उससे अच्छा तो मस्त क्लब चलते, दारू सारू पीते, पार्टी करते और ब्रांडेड क्लोथ्स खरीदते। क्या गरीबी गरीबी लगा रखा है तुमने।
अरे यार क्या लेके आए थे, क्या लेके जाएंगे, एक दिन सबको खा के तो होना है। वैसे भी यार जो देश के युवाओं को खोखला कर दे वो कोई ट्रेंड नहीं होता, जो देश के युवाओं को खोखला कर दे वो कोई ट्रेंड नहीं होता। अरे ब्रांडेड ब्रांडेड करने वालों याद रखना, कफन का कोई ब्रांड नहीं होता, समझा मेरे भाई। चलो यार तुम दोनों बैठो, मैं आता हूँ।
साले हरामखोर, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी गाड़ी पर टकराने की?
भैया मैं पत्थर से टकरा गया था इसलिए मैं गिर गया।
तो साले उसी पत्थर से सर फोड़ के मर जाता, मेरी गाड़ी से क्यों टकराया? मेरी गाड़ी गंदी हो गई ना, अब इसे साफ कौन करेगा? तेरा बाप?
भैया आपने पिछली बार गाड़ी साफ करने के पैसे नहीं दिए थे, इस बार मैं साफ नहीं करूंगा गाड़ी।
देखा मयंक कितना मुंह चला रहा है ये, इसको मारो, इसका तो सर फोड़ दो।
साले तेरी इतनी हिम्मत, अब तू मुझसे जबान लड़ेगा? आज तो तुझे मैं छोड़ूंगा नहीं।
अरे मैं पागल हो गया क्या भाई, तू क्या कर रहा है तू ये?
हाँ मैं पागल हो गया हूँ और मैं यही करूंगा और इनके साथ यही करना चाहिए।
इसका मतलब इसके मुंह पर केक भी तूने लगाया था।
हाँ मैंने पोता था और पोतूंगा भी, जरूरत पड़ी तो इसे मारूंगा भी।
मयंक इंसान बन जा इंसान, कम से कम थोड़ी तो शर्म कर, हमें मदद करनी चाहिए गरीबों की, समझा?
मुझे इंसान नहीं बनना, मैं जैसा हूँ वैसा ही ठीक हूँ। तुझे बनना है तू बन, और हाँ तू मेरा दोस्त है या इसका?
मयंक भाई दोस्ती एक तरफ है, मैं तो ऐसे गरीबों की मदद करता रहूंगा, मुझे इसमें सुकून मिलता है। तुझे करनी हो तो कर, नहीं करनी हो तो मत कर। चला छोटे, तू मेरे साथ चलेगा, गाड़ी में बैठ, तुमसे मैं बाद में बात करता हूँ, बैठ छोटे।
चलो आकांक्षा, ये हमारे साथ अब बैठने लायक नहीं है।
अरे यार तुम्हें पता है ये शिखर ने हम लोग को क्यों बुलाया और ये खुद कहाँ रह गया अभी तक?
अरे वो देखो शेखर आ रहा है।
अबे शेखर यार, तेरा दिमाग खराब हो गया क्या? तू फिर इस गरीब को कपड़े दिला के ले आया। हद कर दी है यार तूने तो, बेइज्जती करवा रखी है।
अरे क्या पागलों वाली बातें कर रहा है मयंक?
सही तो बोल रहा है मयंक, किसी को भी उठा के ले आता। हमारा स्टैंडर्ड देख और इस गरीब का स्टैंडर्ड देख। कपड़े अच्छे पहनाने से ना कोई अमीर नहीं बन जाता है।
साला सारे फसाद की जड़िए गरीबी है ना, आज इसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं। शेखर तूने इस गरीब के चक्कर में मुझे धक्का मारा, अपने सबसे प्यारे दोस्त को।
हाँ करूंगा मैं इसकी मदद, क्योंकि एक गरीब का दर्द सिर्फ एक गरीब ही समझ सकता है।
पर तू तो अमीर है यार।
इन नए कपड़ों के पीछे, इस सक्सेस के पीछे एक बहुत बड़ी कहानी छुपी है। चलो आओ तो मैं सुनाता हूँ।
हराम ज़्यादा कुत्ते, तोड़ दे उसको। तेरे लिए तो चीजें खरीदता हूँ मैं। एक काम कर, इसको उठा के मैं सर पे फोड़ दे तू, वरना मैं मर जाऊंगा, किस्सा ही खत्म हो जाएगा। तू मेरे घर वालों को ठकना अनाथ आश्रम में फेंकती हो, हरामी साला।
साहब गलती से गिर गया, ऐसा क्यों बोल रहे हो आप?
जबान चलाता मेरे सामने साले, अगर आप फालतू बोलेगा ना तो मुंह फोड़ दूंगा, गुस्सा मत दिला मुझे। दिमाग ही खराब कर दिया इसने, समझ नहीं आ रहा मुझे इस हरामी को क्यों झेल रहा हूं मैं। लात मार के बाहर क्यों नहीं निकालता? बस तरस आ जाता है कि साला दो रोटी टुकड़े तो खाता है बस, करता क्या है।
साहब मैंने इस घर में काम किया है, मैं तो यही चाहूँगा ना कि आपकी खूब तरक्की हो ताकि मेरी भी तरक्की हो। आप मेरे को हमेशा उल्टा बोलते हो साहब।
अगर आज के बाद सुन मेरी बात, फालतू बोला ना तो तेरे बाल और खाल दोनों नचवा दूंगा। अब ना मेरी शक्ल मत देख, निकल यहां से और काम कर ले, नहीं तो साले रोटी तोड़ने लायक नहीं छोड़ूंगा तुझे। चल निकल हरामी साला। छोटे टेबल पर पेस्ट्री रखी है, खा लियो बेटा।
अरे वाह, साहब ने वैसे तो मुझे आज तक कुछ खाने को कहा नहीं, आज कैसे कह दिया। खैर इतना सोचना क्या, जाके खाता हूँ।
साले सुअर, तेरी हिम्मत कैसी मेरी पेस्ट्री खाने की?
साहब आपने ही तो कहा था छोटे पेस्ट्री खा ले।
हरामी कुत्ते, तुझे कब कहा था मैंने? मैंने अपने छोटे भाई को कहा था। हराम की खाने की आदत हो गई है, खा खा के सांड जैसा हो गया है। मुझे लगता है तू फ्रिज में से भी चोरी कर करके खाता है, इसका मतलब।
नहीं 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 साहब, मैं चोरी करके नहीं खाता, मैं ईमानदारी की खाता हूँ।
साले कैसे नहीं खाएगा, आजकल तू खाने पीने का सामान चोरी कर करके खाता है। कल को सामान बेच बेच के आ जाएगा, मेरा घर पूरा खाली कर देगा बेच बेच के, फिर मेरे को मारता लेगा जान से। तेरे को ऐसा छोड़ूंगा नहीं, पेस्ट्री खा तू, ये खानी पड़ेगी तुझे।
साहब मैं नहीं खाऊंगा। साहब मैं नहीं खाऊंगा।
खा तू।
साहब मैं नहीं खाऊंगा।
कैसे नहीं खाएगा, खा इसे।
साहब मैं नहीं खाऊंगा।
अरे खाना।
साहब मैं नहीं खाऊंगा।
कैसे नहीं खाएगा? चल बे, अब चल निकल यहाँ से, कल से काम पे आने की कोई जरूरत नहीं है। और जो तेरे बचे हुए पैसे हैं ना, वो जब मेरा मन करेगा दे दूंगा, ठीक है ना। अभी 4-5 दिन तक ना मेरे आसपास मत भटके हो, नहीं तो साले टांगे तोड़ दूंगा, समझ रहा है? चल निकल, चल चल निकल।
छोटे छोटे।
हाँ भैया।
छोटे, तेरी तबीयत कैसी है?
भैया अब तो थोड़ी ठीक लग रही है भैया। डॉक्टर साहब ने ये पर्ची दी है, बोल रहे थे ये दवाई नहीं लाए तो मैं मर जाऊंगा।
छोटे, तेरे को कुछ नहीं होगा, मैं तेरे को बचा लूंगा छोटे। मैं अपने मालिक के पास जाता हूँ और उनसे पैसे लेके दवाई लेके आऊंगा, ठीक है? तो तू अपना ख्याल रख छोटे, मैं आता हूँ।
भैया आप मुझे बचा लोगे ना भैया?
हाँ मेरे भाई, मैं तेरे को बचा लूंगा, तू चिंता मत कर। मैं मालिक से पैसे लेके दवाई लाता हूँ, तू आराम कर, मैं आया थोड़ी देर में। मालिक मेरे भाई की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, मेरे बचे हुए पैसे दे दीजिए मालिक।
अबे ओए, कोई पैसे वैसे नहीं मिलेंगे, चल निकल यहाँ से।
मालिक डॉक्टर ने बोला अगर भाई को दवाई नहीं मिली तो मर जाएगा। मालिक पैसे दे दीजिए ना मालिक।
मैं भी तो इंसान हूँ, तूने तो मुझे इमोशनल कर दिया मेरे भाई।
रो मत छोटे भाई, रो मत, मेरा दिल पसीज आया तेरे दुख से। बोल कितने रुपए चाहिए तुझे?
मालिक 10,000 रुपये।
10,000 रुपये?
हाँ।
हरामी, 3000 तेरा बकाया है, अभी चिट्ठी चोरी से बचा नहीं ना तू तेरे को शर्म नहीं आती? 1 रुपया नहीं दूंगा, चाहे तेरा भाई मर जाए चाहे कुछ भी हो जाए, समझ रहे ना? चल निकल यहाँ से। आज का दामद जी तुम्हारा पैसा मांगने के लिए।
भैया आप मुझे बचा लोगे ना भैया? भैया आप मुझे बचा लोगे ना भैया? भैया आप मुझे बचा लोगे ना भैया? भैया आप मुझे बचा लोगे ना भैया?
छोटे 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 आगे खोल, छोटे छोटे, मैं माँ बाबूजी को क्या जवाब दूंगा? छोटे छोटे आगे खोल मेरे भाई, छोटे।
क्या कभी अंबर से सूरज बिछड़ता है, क्या कभी बिन बाती दीपक जलता है, क्या कभी अंबर से सूरज बिछड़ता है, क्या कभी बिन बाती दीपक जलता है। कैसी है अनहोनी हर आंख हुई नम, छोड़ गया जो तू कैसे जिएंगे हम।
छोटे की मौत के बाद मैं टूट चुका था। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करना है। फिर मैंने सोचा कि ज़िंदगी में अगर जन्म लिया है तो कुछ ना कुछ तो बड़ा करके ही मरना है। और फिर मैंने मेहनत शुरू कर दी। कई बार मुझे रात के अंधेरे में मोमबत्ती लेकर पढ़ना पड़ता था, क्योंकि हमारे घर की लाइट बिजली का बिल ना भर है, तो मैंने अपने ड्रेसिंग सेंस पर भी काम किया।
और फिर देखते ही देखते एक दिन ऐसा आया।
अब यार ठीक से काम कर ले, नहीं तो नौकरी से बाहर निकाल दूंगा। रामखोर काम नहीं करते ढंग से। अरे नमस्कार अंकल, कैसे आना हुआ?
नमस्ते विनय। विनय, मैं इसलिए आया था, ये जगह कल खाली कर दियो,
कल खाली कर दूं? पर क्यों अंकल?
क्योंकि ये जगह मुझसे किसी और ने खरीद ली है और वो यहाँ बहुत बड़ा गाड़ियों का शोरूम बनाना चाहता है।
किसने खरीदा अंकल?
बस वो आता ही होगा। वो देखो आ गया।
अबे तू।
हाँ मैं देखा विनय, कैसे वक्त ने अपने पहिए घुमाए। कल तक मैं एक गरीब था, लेकिन आज मेरे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है। क्या है ना, वक्त सभी का बदलता है। विनय, तूने मेरे साथ बहुत ज़्यादा गलत किया, क्योंकि तेरे चक्कर में मैंने अपने छोटे को खो दिया। इसकी सज़ा तुझे ऊपर वाला ज़रूर देगा, क्योंकि क्या है ना, इंसान इस धरती से कमाई हुई दौलत तो नहीं ले जा सकता, लेकिन उस दौलत के लिए उसने जो गुनाह किए हैं वो ज़रूर उसके साथ जाते हैं। उनका फल उसे या तो इस जन्म में मिलता है या फिर आने वाले जन्मों में। इसलिए ध्यान रखियो, इंसान को हमेशा अच्छे काम करने चाहिए। खैर, मैं तुझसे ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा। जल्दी ये गैरेज खाली कर दियो। चल चलता हूँ। अब पता चला मयंक और आकांक्षा, मेरी इस सक्सेस के पीछे कितनी दर्दनाक कहानी छुपी है। क्या है ना, ये वक्त है, ये हमेशा एक सा नहीं रहता, ये बदलता रहता है। और इस दुनिया में संस्कार से बड़ी कोई ताकत नहीं होती, और संस्कार इंसान के किरदार में झलकते हैं। इसलिए अपने संस्कार में अच्छाई लाओ, गरीबों की मदद करो। जहाँ तक गगन की बात रही, अब गगन एक अच्छे स्कूल में पढ़ेगा और 25 साल की उम्र के बाद पंत एंटरप्राइजेस का आधा मालिक होगा।
सॉरी शेखर भाई,
हमें माफ़ कर दो।
हमें नहीं पता था कि तुम्हारी इतनी बड़ी शख्सियत के पीछे इतनी दर्दनाक कहानी है।
माफ़ी मांगनी है तो गगन से मांगो, मुझसे नहीं।
मुझे माफ़ कर दे छोटे भाई, मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई। आइंदा से मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा।
अरे छोड़ो ना यार, इन सब बातों को छोड़ो, आपस में मौज करते हैं। आ जाओ।